नमस्कार दोस्तों, I N C T V पर आपका स्वागत है। खूबसूरत पंजाब के खूबसूरत खेत की खूबसूरत तस्वीर। लेकिन अब खबर। तूते हिंद अमीर खुसरो का एक दोहा सुनाना चाहता हूं। खबर के बीच में कुछ शेरो शायरी होगी, लेकिन पहले खुसरो साहब के इस दोहे पर गौर फरमाइए। क्या कहा है खुसरो साहब ने? खुसरो रैन सुहाग की जागी पी के संग, तन मेरा मन पियो को दो भय एक रंग। ये भक्ति की चरम अवस्था है, जब भक्त और भगवान एकाकार हो जाते हैं, दोनों एक दूसरे में सम्माहित हो जाते हैं, उस वक्त दोनों एक रंग में रंग जाते हैं। भक्ति के इस रंग पर कबीरदास जी ने कहा है, जिन्हें हम कबीर बाबा भी कहते हैं, तो कबीरदास जी ने कहा है, लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं चली मैं भी हो गई लाल। भक्त भगवान की लाली देखने निकलता है, लेकिन वो लाली इस कदर प्रभावित होती है कि खुद भक्त उस लाली में सम्माहित हो जाता है। पवित्र भक्त की इस भक्ति के साथ चलिए लौटते हैं पॉलिटिकल भक्ति से जुड़े एक सवाल पर। क्या भक्त केजरीवाल जी modi जी के रंग में रंग चुके हैं? क्या दोनों के तन बस अलग हैं, मन उनका पूरी तरह मिल चुका है? ये सवाल है। मेरे मन में ये सवाल द हिंदू अखबार की एक रिपोर्ट के बाद उठा है। द हिंदू ने पिछले तीन साल के केजरीवाल जी के भाषण और उनके ट्वीट पर रिसर्च करने के बाद जो रिपोर्ट प्रकाशित की है, उसके मुताबिक साल दो हज़ार बीस में केजरीवाल जी ने एक बार modi शब्द का इस्तेमाल किया है। दो हज़ार इक्कीस में केजरीवाल जी ने modi जी का एक बार भी नाम नहीं लिया और दो हज़ार बाईस में भी वो इसी राह पर आगे बढ़ रहे हैं। आठ जनवरी को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की घोषणा के बाद केजरीवाल जी ने कुल अड़तीस भाषण दिए हैं, लेकिन एक में भी जो भाषण है उसमें उन्होंने modi शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। उनके ट्वीट की बात करें तो साल दो हज़ार बीस में उन्होंने एक बार, साल दो हज़ार इक्कीस में एक बार भी नहीं और साल दो हज़ार बाईस में बस एक बार modi जी का नाम लिया है, वो भी तब जब वो पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी जी पर निशाना साध रहे थे। आखिर इसकी वजह क्या है? कृषि कानून का इतना बड़ा मुद्दा, कोविड काल का इतना बड़ा संकट, संसद से लेकर सड़क तक modi जी के खिलाफ आवाज बुलंद हुई, लेकिन सर जी की जुबां पर modi जी का नाम क्यों नहीं आया? क्या दोनों के बीच खास डील हुई है? यहां आपको बता दूं कि अपने दूसरे कार्यकाल में modi जी भी केजरीवाल जी पर खूब मेहरबान हैं। पहले modi जी अक्सर केजरीवाल जी पर फायर रहते थे, लेकिन अब फिल्मी जुबां में कहूं तो वो केजरीवाल जी पर फायर नहीं फ्लावर रहते हैं। बस रोज़ डे और हगिंग डे नहीं मना रहे हैं, बाकी वो सब कुछ कर रहे हैं। माजरा क्या है? आखिर क्यों modi जी और केजरीवाल जी एक दूसरे पर इस कदर मेहरबान हो रहे हैं कि एक दूसरे का नाम तक जुबां पर नहीं ला रहे हैं? पॉलिटिकल प्यार का ये कैसा अंदाज है जनाब? इसी सवाल से जुड़ा हुआ एक और पहलू है। सियासी गलियारों में ये चर्चा खूब चलती है कि मूल तौर पर modi जी और केजरीवाल जी एक ही डाली के दो फूल हैं। दोनों नागपुर के सियासी संतरे हैं। केजरीवाल जी के राजनीतिक उत्थान में नागपुर की जो भूमिका रही है उससे भी अब कोई अनजान नहीं है। तो क्या नागपुर नरेश ने दोनों के बीच कुछ ऐसी डील कराया है जिसके तहत दोनों सियासी मोहब्बत के तराने गा रहे हैं? इस तरह के कई और सवाल मेरे मन में हैं, जवाब एक का भी नहीं मिल रहा है। अगर आपके पास इन सवालों का जवाब है तो ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।